हैलो फ्रेंड्स, मलीना ये 2000 की मुवी आज में आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक छोड़ा लड़का एक औरत की पैप में पढ़ जाता है इसके बाद क्या होता है, ये आज की मुवी की स्टोरी लाइन है इस मुवी की स्टोरी लाइन तो सिंपल लगती है और बहुत सारी छीज़ी रिवील करती है सोसाइटी किस तरीके से लोग को देखती है और especially औरतों को देखने का सोसाइटी का नजरिया इसकी एक complete inside ये मुवी देखकर जाती है मुवी स्टार्ट होती है और मुवी की सेटिंग हमें दिखाई जाती है मुवी जो है कि इटली के एक शहर में चल रही है हमारा मेन क्यारेक्टर एक छोटा लड़का रिनेटो हमें दिखता है इनके कंट्री में वार का इलान हो चुका है पर आज उसे बाइसिकल मिली है तो यह बहुत खुश है बाइसिकल लेकर यह बड़े वच्चों के पास चला जाता है इन बड़े लड़कों का एक exclusive गैंग है जिसने रिनेटो को भी शामिल होना है इसे वज़े से इसमें cycle बाइखी है क्योंकि इन सब के पास cycle है रिने तो जब cycle लेकर आता है तो इसके वो friends बन जाते है yya बाती कर रहे होते है तब ही वहाँ से मलीना आती है यह सब लड़के बैठ जाते है और मलीना को देखने लग जाते है रेने तो मलीना को पहली बार देखता है तब ही उसे प्यार हो जाता है मलीना एक बहुत ब्यूटिफुल वारत होती है और सब लोग इसके पीछे होती है जब मलीना इनसे पास हो जाती है तो अलग कॉर्णर पर आ जाते है और फिर से उसे देखते है जैसा करते करते शेहर तक वो पहुचते है मलीना इन सब के हैं एक टीचर की लड़की होती है ये टीचर डेफ होता है तो मलीना को लेकर इन से वो बहुत मजाग करते है ये सब लड़के समुन्दर के पास बेट कर अपने आपको मेजर गर रहे होते है इसमें से एक लड़का ब्रैट करता हूँ कहता है या लड़का कहता है कि मलीना ने मुझे एक बार सिग्रेट लाने के लिए बोला था जब वहाँ गया तो उसने अपना रोब नीचे किरा दिया मैंने उसे पुरा नेकट देखा है इसी तरीकी की स्टोरी सब लोग मलीना के बारे में बनाता है तो फिर इमेजिन करता है कि वो भी मलीना के घर के सामने है और मलीना ने उसे सिग्रेट लाने के लिए भुलवाया है उसके फ्रेंड ने जो स्टोरी कही थी यही स्टोरी अपने मांड में रीक्रियेट करता है वो रेने तो को लगता है कि वो बड़ा हो चुका है हाप पैंट्स पहनना उसे ज़रा गलत लगता है तो अपनी फादर की पैंट लेता है और उसे अल्टर करवा कर लाता है जब उसके फादर को पता चलता है तो बहुत ही जीट जाते है उसे कुट्ते जैसा मारते है यह अपने फादर को कहता है कि मुझे शरम आती है उसके फादर और वो फिर डील बनाते है उस वक्त इटिली में मुसुलिनी का राश्ता उसके फादर कहते है कि जिस दिन मुसुली निमाज जाएगा उस दिन में तुम पैंट जिलवाँगा रनी तो भी इसके लिए मान जाता है रनी तो रात में जाकर मलीना के घर में एक होल बना कर देखता है कि उसके घर में चल क्या रहा है मलीना अपने घर में अकेली होती है उसका हस्बन वार में चला गया होता है रनी तो जब बारबर शॉप में जाता है मलीना के बारे में सब कुछ लोग बात कर रहे होते हैं कहते हैं कि मलीना का कोई न कोई तो होगा जो उससे हेल्प करता होगा उसका husband बाहर चला गया है तो उसका किसी के साथ affair है सिर्फ rumors फैलाने का काम सब लोग करते है मलीना बहुत अकेली होती है अपने husband का later पढ़ती है उसे बहुत बुरा लगता है रने तो अब उस पर हमेशा spike करने लग जाता है और सब कुछ देखता है वो फिर से रात में होल से मलीना की घर में देखता है मलीना म्यूजिक सुनकर डांस कर रही होती है यह शहर में जाकर सिर्फ धून से shopper को बता रहा होता है कि उसे गाना चाहिए shopper भी चरव परिशान हो जाता है वो उसे बोल के लिए खेता है अने तो कुछ बोले आदाते हैं और ये CD वो बाई कर लेता है रात में यही CD लगा कर वो सुनता है इसके पास एक छोटी सी भूख होती है जिसमें nude पेंटिंग्स होती है इसमें भी वो मलीना को ही देखता है मलीना को देखकर imagine करता है कि वो उसके पास आ चुकी है और लेटर फेक देता है, मलीना का अब वो पीछा करते करते हैं, शेहर में भी आ जाता है, शेहर में हम देखते हैं, तो सब लोग मलीना को देख रहे होते हैं, जवान, भूड़े सब लोग, रने तो फिर मलीना का पीछा करते करते हैं, एक घर तक आ जाता है, इस घर में उप देखता है और ठेटर में जो फिल्म जलती है इसमें भी उसे अपना ही सीन देखता है इसमें मलीना को कंफरेंट कर रहा है कि क्यूं उसने उसे दगा दिया यह हार्ट प्रोग हो जाता है इसे और भी क्यूरासिटी है कि मलीना किसके साथ है तो फिर से उसका पीछा करता है यह अपने आपको प्लीज करता रहता है उसके बेड़ के आवाज आती है तो उसके फादर उसे बहुत डागते है और फिर भी मानने वाला नहीं होता है नेक सिर में हम देखते हैं कि रनी तो अपने फ्रेंड्स के साथ होता है उसके फ्रेंड्स बात करे होते हैं कि मलीना का हस्ब वहाँ से चला जाता है अब Rin Quandtu जहां भी जाता है तो सब लोग मलीना के बारें हमीं बात करे होती है और्बर किसके साथ अफेर है इसके थिरिस बनाते है और रने तो कोई अच्छा नहीं लगता ये लोग जब Stockholmこと दूद लाने के लिए कहते है तो इसमें वो थूप देता है मलीना के खिलाफ कोई जाए यह उसे अच्छा नहीं लगता रने तो फिर जज आता है जज में वो डारेक्ली गॉट से बात नहीं कर सकता क्योंकि वो उसे अपनी एज का नहीं लगता वो एक अपोस्टल से अपनी सब बात कहता है वो कहता है कि हम एक डील करते मलीना को तुम सही से रखना और मैं हमेशा तुमारे कैंडल चलाता रहूंगा रने तो एक दिन जब मलीना पर नज़र रख रहा होता है तो वो अपने कपड़े निकाल रही होती है तो उसका ब्लाउज वो बाहर ही रख देती है रने तो जाकर ये ब्लाउज लेकर आता है ये फेस से रात में मलीना को इमेजिंग करता है और ये ब्लाउज अपने फेस पर रख कर रात में सो जाता है अगले दिन इसके फादर ही देखते गर में बहुत ही तमाश खड़ा हो जाता है इसकी मदर रोने लग जाती है इसके फादर इसे मारने लग जाती है ये बलाउस इसकी मदर जला देती है सब लोग अब डिस्टब हो जाते है इसके फादर इसका रूम बन कर देते है रने तो बाहर नहीं जा सकता तो खाना बिना छोड़ देता है एक बीमार पर जाता है तो डॉक्टर को बुलवाया जाता है डॉक्टर कहते इसे बाहर जाना चाहिए फिर से इसका रूटिन स्टार्ट हो जाता है एक दिन मलीना के फादर को एक लिटर मिलता है उसमें लिखा होता है कि मलीना सब गाउ के साथ सो रही है मलीना के फादर को बहुत ही बुरा लगता है और वहाँ से वो चले जाते है रनेतो का फ्रेंड मलीना के बारे में बुरी बात ही कर रहा होता है तो रनेतो और उसका फाइट हो जाता है अब रने तो वेर से मलीना के घर में जाग कर देख रहा होता है रात में वह देखता है तो वहाँ एक आर्मी ओफिसर आ चुका है यहारने तो को पता चलता है कि इन दोनों में रिलेशनशिप है जब ओफिसर मलीना के घर से बाहर निकलता है तुम उसे एक डॉक्टर देखता है ये डॉक्टर उसके पास जाकर गएता है कि मलिना मेरी फियानसे है तुम कैसे उसके घर से बहार निकल सकते हो इन दोने फैट हो जाती है तभी डॉक्टर की वाइब भी वहा आ जाती है दॉक्टर की वाइव इसका पीछाई कर रहे थी क्योंकि इसे पता था कि इसका कही ना कही चक्कर चल रहा है यहाँ और भी लोग आ जाते हैं और यह बड़ा एशू बन जाता है सबको लगता है कि मलीना ने डॉक्टर के साथ यानि एक मैरिट आदमी के साथ संबन बनाया है इसे वज़े से इसे जेल भी हो सकती है मलीना अब एक लीगल ट्रबल में है तो एक एड़ोकेट के पास आती है जब इसका कोर्ट चलता है तो डॉक्टर कहता है कि मेरी फियान से है मलीना से सवाल पूछ जाते है मलीना कहती है ये डॉक्टर सिर्फ मेरे घर पर एक बार ही आया था और वो भी मेडिसिन डेनी के लिए हम दोनों में कुछ भी संबन नहीं है ये डॉक्टर वो कितना स्टर्ड है यही दिखाने के लिए मलीना का और उसका relationship है यह बता रहा था actual में ऐसा कुछ भी नहीं था मलीना से जब army officer के बारे में पूछा जाता है तो कहती ही कि यह मेरा personal mentor है इसे जानने का हग किसी को भी नहीं है scandal की वज़े से उस army officer की बदली हो जाती है अब रात में हम देखते हैं कि मलीना के घर पर lawyer आया हुआ है यह उसे touch करने कोशश करता है तो मलीना उसे पैसे देती है वो कहती है कि इससे जादा में तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकती lawyer केता है कि मेरी face तो इससे बहुत ही जाता है वो मलीना को जगड लेता है और उसके साथ intimate हो जाता है यह सब रने तो देख रहाता है मलीना भी कुछ कर नहीं पाती अब थोड़ा डाइम गुजर जाता है और रने तो को बहुत ही depressing लगता है इस doctor को सब लोग loser समझते है कोई भी लड़की इसके पास नहीं जाती क्योंकि वो स्टिंग करता है यह middle age है फिर वी अपनी मदर के साथ ही रहता है रने तो उस दिन के बाद मलीना के घर पर नज़र रखने के लिए नहीं गया है मलीना अब इस lawyer से शादी करने वाली है रने तो कोई सुनकर बहुत ही बुरा लगता है और वो मलीना को लेटर लिखता है कि उसके साथ तुम कैसे पूरी जिन्दगी वीता सकती हो उसकी teacher उसके पास आती है और यही सवाल वो अपनी teacher से भी पोछ लेता है उसे लगता है कि वो मलीना ही है यह यहाँ बहुत मार खाता है रने तो वो प्रॉक्टर पर नज़र रख रहा है डॉक्टर जबनी मदर को कहता है कि वो मलीना से शादी करने वाला है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है सबने अफ़वा बनाई है कि मलीना सब लोग के साथ सोती है इसी वज़े से उसकी मदरों से बहुत मारती है अब मुवी में मुसुलीनी मर चुका है तो रेने तो नहीं पैंड मिल जाती है मलीना लॉयर से शादी नहीं करना चाती तो उसे वो मना कर देती है इसके बाद मलीना की financial situation बहुत ही खराब हो जाती है मलीना को उसके husband के भी pension अब मिल ले रही तो उसके खाने पिने का भी बहुत बड़ा problem हो जाता है उसके बहुत बदनामी हो गई है तो अगर उसके पास पैसे भी होते है तब भी उसे कोई सबजय वाईरा नहीं देता मलीना एक दूसरे आदमे से मिलती है और उसे भी ब्रेट लेती है इसके बदले में के भी इसके साथ intimate होना चाता है अब नेकसिन में हम देखते है कि इनके शहर के उपर से प्लेन कुजरते है और बहुत बड़े बॉम्स इन पर डाल देते है इसमें मलीना के फादर मर जाते है इस फ्यूनरल पर सब लोग उसे कहते है कि उसका सहारा बन सकते है पर इन सब को सिर्फ इसके साथ intimate ही होना होता है रात में मलीना के पास खाना देने के लिए कादमी आता है ये फिर से उस पर जबग पड़ता है इस बार मलीना रेजिस नहीं करती अब नेक सिन में में दिखता है कि मलीना ने पुरा makeover कर लिया है मलीना पैसे कमा सके इसलिए prostitution में चली जाती है ये सब देखकर रनेतों को बहुत ही बुरा लगता है ये depressed हो जाता है कुछ भी खाना पिना नहीं कर रहा होता सब को लगता है कि भूद ने इसे पचाड लिया है इस पर सब treatment होती है जाज में भी इसे लेकर जाया जाता है पर ये सब कुछ काम नहीं करता रनेतों के फादर समझ आते हैं कि इसकी बिमारी अलग ही है इसे डारेकली वो रेड लाइट एरिया में एक prostitute के पास लेकर आते है जब ये prostitute रनेता के साथ होती है तो इसे लगता है कि ये मलीना ही है वो मलीना को ही imagine करता है अब थोड़े दिन गुजर जाते है इटली वार में जीत चुकी है और वहाँ जशन मनाया जा रहा है मलीना prostitution करने लग गई है तो गाउ की सब औरते अब उस पर बहुत ही चिड़ी हुई है अब सब वाइव डिसाइड करती है कि वो मलीना को सहर से बाहर निकाल देगी उसे बहुत मारते है मलीना भी वहाँ से निकल जाती है रने तो मलीना को जाते हुए देखता है थोड़े दिनों बाद मलीना का हस्बन गाउ में आ जाता है यह मरा नहीं था इसका हाट टूट गया था और सबको लगा था कि यह मर चुका है यह गाउ में आता है पर इससे कोई बात नहीं कर रहा था जब अपने घर पर पोच्छता है तो वह इमिगरंट्स रह रहे होते है यह फिर आर्मी के आफिस में आ जाता है यहाँ उसे बताया जाता है कि मलीना प्रोस्ट्रूट बन चुकी है इसे बहुत ही दुख होता है यह नीचे आकर अपने कुछ फ्रेंड से बात करता है मलीना के बारे में पुच्छता है यह सब कहते है कि किसी रेड नाइट एरिया में होगी यह इसकी इंसल्ट करते है हस्मन और उनकी फाइट हो जाती है पर हस्मन ही गिर जाता है उसका हाट टूटा हुआ है तो उट नहीं सकता रने तो भी उसका पीचा करते गरते यह सब देख रहा होता है तो उसे वो सहारा देता है रात में हस्मन अपने घर पर होता है तो रने तो चूपके से जाकर उसे चिट्टी देख रहाता है पास हो भाग जाता है इस चिट्टी में लिखा होता है तुम्हें जो भी सब लोग कह रहे हैं ये सब कुछ गलत है सब बूरी चीज़े लोग मलीना के बारे में कहते हैं और मुझे पता है कि हमेशा तुम से ही प्यार करती थी उसने जो सब चीज़े की उसने सिर्फ अपना घुजारा करने के लिए की रानेतों को पता है कि मलीना कहा गई है तो उसकी लोकेशन हो बता देता है हस्बन मिं मलीना को लेने के लिए चला जाता है थोड़ी दिनों बाद मलीना और उसका हस्बन गाव में वापस आ जाते है सब लोग इन धेखने लग जाते है पर इने कुछ फरक नहीं पड़ता नेज़ दिन मलीना सबजी लेने के लिए आती है यहां सब लोग बात कर रहे होते हैं फिरसे वापसाना यह बहुत करेजियस था मलीना को कुछ लोग सिंपताईज करने लग जाते हैं उसने इतना सब कुछ जलाए तो उने बुरा लगता है मलीना का हस्बन अब उसके साथ है उसे प्रोटेक्ट कर सकता है इसी वज़े से उसे फिरसे अब सब लोग रिस्पेक देने लग जाते हैं मलीना घर वापस जा रहे होती है तब उसकी सबजिया नीचे गिर जाती है रने तो उसके पास जाता है और यह सब उठाने में उसे मदद करता है जाते जाते उससे कहता है कि अब तुमारी लाइफ के लिए गुड लग मलीना भी स्माइल देती है और रने तो वहाँ से चला जाता है नहीं तो कहता है कि अब मैं वहाँ से भाग गया मेरे इनोसंस से मेरे पुरानी लाइफ से मैं भागता ही चला गया उसके बाद मैं बहुत सारी लड़कियों के साथ रहा हूँ हमेशा मुझसे पूछती थी क्या तुम मुझे याद रखोगे पर हमेशा सिर्फ मैंने मलीना को याद रखा है यही है मुवी एंड हो जाती है अगर हम इस मुवी में देखे तो मलीना का हस्बन चला गया तो सोसाइटी सब उसके खिलाफ होगी उसके बीचे रूमर्स बना लग गई वो एक औरत है तो सिर्फ उसे अबजेक्टिफाई करने लग गया मलीना उनकी सेक्शल डिजायर्स कम्पिट करने का सिर्फ एक जरिया था रने तो भे मलीना से अट्रेक्टेट था और फर्सली उसे अबजेक्टिफाई कर रहा था पर वो जब मलीना को दिन रात देखने लग गया तो उसे पता चला कि मलीना के लाइफ में चल क्या रहा है वो क्या कर रही है उसके साथ क्या हो रहा है उसके हालत कैसे है और यह उसे कैसे शेप कर रहे है यह सब वो देखने लग गया उसे सोसाइटी बर गुसा आने लग गया किसी के भी लाइब में क्या चल रहा है है कभी हम जान नहीं सकते उसके बारे में रुमर करना कितना गलत है यह मुझे हमें बताती है मलीना को सब लोग जो समझते थे बाद में मलीना वही बन गए उसके बाद भी सब लोग ने उसे मार-मार कर ГАO से बाहर निकाल दिया उने तो समझ गया था कि सचुच में अगर मलिना से प्यार करता है तो मलिना को उसे जाने देना चाहिए इसलिए मलिना का हस्बन वापस आया तो मलीना के बारे में सब कुछ सच उसने उसे बता दिया उसके वीडियो हम यही कतम करते